भिंडी के सीज़न में अगर एक ही जैसा भिंडी की सब्ज़ी खाकर आप बोर हो गए हैं तो मेरी इस भिंडी do pyaza की रेसिपी को एक बार ज़रूर घर पे ट्राई करें। बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है और इसे बनाना भी बहुत इजी है। और अगर आप इसे एक बार घर पे बनाएंगे ना तो घर के सभी लोग आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। तो चलिए आज हम देखेंगे कि ये bhindi do pyaza हमें कैसे बनाना है। Bhindi do pyaza बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो तरीके के प्याज यूज़ किया है, एक बड़े साइज़ में काट के रखा है और एक छोटे साइज़ में। और मैंने लिया है थोड़ा सा लहसुन, दो इंच के बराबर अदरक और तीन हरी मिर्च। अभी हमें लेना है एक मिक्सी जार, तो यहाँ पे हम इसमें डाल देंगे ये सात से आठ लहसुन और इसमें जाएगा अदरक। तो मैंने यहाँ पे दो इंच के बराबर अदरक डाला है, तीन हरी मिर्च डाल दे और फिर इसमें डालेंगे प्याज। तो यहाँ पे जो मैंने छोटे साइज़ में कटे हुए प्याज रखे थे ना, उसी को हमें इसमें डाल देना है। तो अभी हमें इन सारी चीज़ों का एक फ़ाइन पेस्ट बना लेना है। ये देखिए हमारा पेस्ट तो यहाँ पे बिल्कुल रेडी है। तो इसे हमें कटोरी में निकाल के फिर एक साइड पे रख देते हैं। अब हम जाएंगे दूसरी तरफ। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई रखा था गर्म होने के लिए। कढ़ाई जब गर्म हो जाए ना तब इसमें हम डालेंगे चार बड़ा चम्मच तेल। तेल आप कोई भी ले सकते हैं। तो तेल के गर्म होने के बाद इसमें हम डालेंगे बड़े साइज़ के कटे हुए प्याज। गैस को हाई फ्लेम पे रखते हुए प्याज को हमें एक मिनट के लिए फ्राई करना है और फ्राई करते वक्त ना इसे ऐसे लगातार चलाते जाना है ताकि हर एक प्याज बराबर फ्राई हो और बहुत ज़्यादा इसे फ्राई नहीं करना है क्योंकि हमें प्याज में क्रंच चाहिए, तो इसका क्रंच ना ख़त्म हो उतना ही हमें इसे फ्राई करना है। तो एक से डेढ़ मिनट हमें इसे फ्राई करने के बाद अभी हम इसे कढ़ाई से निकाल लेंगे और फिर हमें फ्राई करना है हमारा मेन इंग्रेडिएंट यानी कि भिंडी। तो सेम तेल में हम यहाँ पे भिंडी डाल दे रहे हैं और सेम तरीके से भी हमें भिंडी को भी फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे हमें भिंडी में डालना है थोड़ा सा हल्दी पाउडर। नमक का इस्तेमाल अभी हम नहीं करेंगे, नमक हम बाद में डालेंगे। अच्छा, तो अब मैं आपको बताती हूँ कि जब भी आप भिंडी की कोई भी सब्ज़ी बनाएं तो भिंडी को काटने से पहले आप इसे वॉश कर लें, नहीं तो भिंडी बहुत ही चिपचिपा हो जाता है। और फिर भिंडी का सारा पानी एक साफ़ कपड़े से पोंछ लीजिए या फिर इसे फ़ैन के नीचे थोड़ी देर सुखा लीजिए ताकि भिंडी में कोई भी पानी ना रहे, तब ये भिंडी उतना चिपचिपा नहीं बनेगा। तो दो से तीन मिनट भिंडी को फ्राई करने के बाद हम कढ़ाई से भिंडी को निकाल लेंगे। तो अभी हम इसमें थोड़ा और तेल डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे कढ़ाई में तीन बड़ा चम्मच करीब तेल डाला है। तेल के गर्म होने के बाद इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच साबुत जीरा। जीरा जब थोड़ा सा चटक जाए तब हम इसमें डालेंगे प्याज, अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट, जिसे हमने थोड़ी देर पहले बनाया था। तो अभी हमें इस पेस्ट को अच्छे से पकाना है। तो गैस को मीडियम टू हाई फ्लेम पे रखते हुए इसे हम अच्छे से पका लेना है। और फिर हम इसमें डालेंगे मसाला। तो मसाला में मैंने यहाँ पे डाला है एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर, क्योंकि हमने इसमें पहले से मिर्ची डाला था, एक छोटा चम्मच डालेंगे जीरा पाउडर और एक छोटा चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर। सारे मसालों को एक से दो मिनट भूनने के बाद अभी हम इसमें डालेंगे टमाटर का पेस्ट। तो मैंने दो टमाटर का एकदम फाइन पेस्ट बना लिया था, तो ये मैंने इसमें डाल दिया है। और अभी हमें टमाटर पेस्ट को भी थोड़ा सा पका लेना है। अभी तक मैंने इसमें नमक का इस्तेमाल नहीं किया था, तो ये मैंने यहाँ पे नमक डाल दिया। तो आप अपने स्वाद के अनुसार यहाँ पे नमक डाल दें। नमक को मसाले के साथ मिक्स करने के बाद अभी हम इसमें डालेंगे पानी। तो मैंने बिल्कुल थोड़ा सा ही पानी डाला है, तो पानी को भी अभी मसाला के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब हम कढ़ाई को कवर करेंगे दो से तीन मिनट के लिए। दो से तीन मिनट के बाद हम इसका कवर निकालेंगे। और ये देखिए ग्रेवी का कलर, तो ग्रेवी में बहुत ही अच्छा कलर आया है। और अभी हम इसमें डालेंगे टमाटर। तो मैंने एक बड़े साइज़ का टमाटर को ऐसे स्लाइस करके काट के फिर इसमें डाला है। तो टमाटर तो डाल दिया है मैंने और अब इसमें ऐड करेंगे हम भिंडी। तो ये मैंने फ्राई किया हुआ भिंडी हमने इसमें ऐड कर दिया है। और अभी हमें मसालों के साथ भिंडी को अच्छे से मिक्स करते हुए ऐसे चलाना है। भिंडी को मसालों के साथ मिक्स करने के बाद अभी हम इसमें डालेंगे पानी। तो अगर आपको ऐसे सूखा भिंडी का मसाला खाना है तो आप इसे ऐसे ही रहने दें, इसमें पानी डालने का ज़रूरत नहीं है। और अगर आपको ग्रेवी चाहिए तो तभी आप इसमें पानी डालिए। तो पानी हम बहुत ही कम डालेंगे, अगर ज़रूरत पड़ी तो फिर से हम इसमें पानी डाल सकते हैं। और अभी इसमें हम फिर से थोड़ा सा नमक डालेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालें। मैंने पहले इसमें नमक डाला था, मुझे थोड़ा सा कम लगा तो मैंने इसमें थोड़ा और नमक का यूज़ किया है। और डालेंगे बिल्कुल थोड़ा सा पानी, क्योंकि बाद में ये ग्रेवी थोड़ा और भी थिक हो जाएगा, इसलिए हम मैंने इसमें थोड़ा सा और पानी का यूज़ किया है। नमक और पानी को भिंडी के साथ मिलाने के बाद अभी हम इसे कवर करेंगे पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट के बाद अभी हम इसका कवर निकालेंगे। तो ये देखिए हमारा भिंडी का मसाला ऑलरेडी रेडी है। और अभी हम इसमें ऐड करेंगे गरम मसाला। तो मैंने एक बड़ा चम्मच इसमें गरम मसाला डाला है। और डालेंगे फ्राई किया हुआ प्याज। तो प्याज और गरम मसाला डालने के बाद अभी इन सारी चीज़ों को हम एक बार भिंडी के साथ मिक्स कर देना है। तो ये देखिए हमारा bhindi do pyaza बनके बिल्कुल रेडी है। तो अभी हम गैस को ऑफ़ कर देंगे और इसे हम गर्मा गर्म सर्व करते हैं। तो आपने देखा ना कि ये bhindi do pyaza की रेसिपी बनाना कितना आसान है। और अभी भिंडी के सीज़न में तो हर घर पे बहुत सारा भिंडी ki sabji बनती है। तो कभी मेरी इस bhindi do pyaza की सब्ज़ी को घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करें। रोटी और पराठा के साथ तो ये bhindi masala खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और आप इसे चावल के साथ भी खा सकते हैं। तो एक बार इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई करें और कैसा बना था मुझे कमेंट पे ज़रूर बताएँ। तो अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और मेरे चैनल Priya's recipes को सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखने के लिए थैंक यू. मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में।